हमारे पीछे ग्यारा मुल्कों की पुलीस लग चुके है लॉल पता नहीं ओके यहाँ पर एक पोकी बॉल है इसके अंदर है स्टोरेज की वेल एक रूम था जो की अभी भी लॉक है शायद से उसकी वो की होगी इस शिप का नाम है एसस कैक्टस शायद से इसलिए वो यहाँ पर अटकी पड़ी है ओके यार चलो यार कंप्लीट कर देते है इस मिशन को पर हमारे पीछे पुलिस लग चुकी है पता नहीं क्यों शायद से मैंने लाइक पोकेमों चुराया इसलिए किसी ने तो भी यहाँ पर पुलिस को बुला लिया है बड़ ऐसा कुछ नहीं होगा यार ओकी यहाँ पर मैं स्टोरेज की का इस्तमाल करता हूं रेजर मैं क्या रहे है इसका मैं बाद में देख लूँगा पट फिलाल थो हमें पहुचना है बाहर ताकि हम पुलिस के साथ जेल में चले जाए लॉल यूर अंडर अरेस्ट मैगमा ओ यार हम जेल में पहुच चुके हैं पता नहीं हमारा क्या होगा ओ एक पुलिस वाला य यहां पर क्या कर रहा है तो इसने में खोल दिया तुम लगी हो मैगमा ओके लगता है कि इसको किसी ने पैसे दिये हैं जिसकी वज़े से यह मुझे जेल से बाहर निकाल रहा है रेश यह मैं हूँ बाब मैं अपना मिशन कंपलेट करके हाइड आउट जाने वाला था बट उप्ट मैंने देखा कि चार पुलिस वाले तुम्हें अंदर ने जा रहे थे बट लकी फो यू यू देश काई को वाला ने रहा है वह बाइस तुम्हारा था है न रिश वेल शायद से उन्होंने वह एविडेन्स लॉक अप में रखा होगा तुम वहाँ पर जाकर उसे ल आजाए तुम्हें वहां से निकलना पड़ेगा वरना तुम दोनों भी जेल में जाओगे हम बिल्कुल फ्लैश की तरहीं क्विक रहेंगे है ना रिश तुम अपना काम करो मैं यहाँ पर नजर रखता हूँ ओके जैसा तुम कहूं मेरे दोस्त बॉब तो चलो यार देखते हैं कि हमारा स्केनर किधर रखा है शायद से यही वो सकेनर है यह पोकी बॉल जो है अज तुम यहाँ से नहीं भाग सकती मैं लेफ्ट की तरफ सबालता हूँ तुम राइट समाल लो ओके यार लगता है कि बॉब रॉनी से भी जादा ताकत वर ट्रेनर है मेरे इसाब से क्योंकि वो तो बोल रहा है कि मैं इनको समाल लूँगा जहां तक कि मुझे पता है कि रॉनी बिल्गुल नहीं समाल पाता वैसे भी लास्ट में रॉनी बड़ा ही बहादूर बन चुका था टीम रॉकेट एडिशन में अगर तुमको याद होगा तो तो फॉर्स्ट आ चुके हैं ये दो पोकेमोन चलो इनको हरा देते हैं इन पर हम यूज़ करेंगे असौरंस करें या पिर क्रण्च करें क्रण्च करके देखते हैं यार मेडिक चैंपर और यूज़ करते हैं लीव ब्लेड हरी आमा पर मैंने यूज़ कर दिया है मुझे लगता है कि मुझे पहले एक Pokemon को हरा देना चाहिये पर मुझे लगता है कि Crunch की मतलब से हाल जाएगा !Let's see and yep बहुत जाधा इफेक्ट की हो चुका है बहुत जाधा damage बहुंच चुका है यार सामने वाले Pokemon को लीफ ब्लेट से क्या हुआ है कुछ भी नहीं हुआ यार फायर पंच करते हैं इसने नहीं यार प्लीज नसलीफ प्लीज यार प्लीज रह जाया थोड़ा सा ओ एक हपी पर बचा है लिटरली वाट दे हेल बर्न होचुका है हमारा लीफ नहीं होट गया यार कोई बात नहीं लीफ, ऑकी हमारे नहीं पोकेमोन जिसका मैं नाम बदलने वाला हूँ जल से जल और रखने वाला हूँ ओश्याँ अपकुस यार ओश्याँ यह गेम मुझे रेकमेंड की थी यह गेम बहुत ही स्पील को यह ओ यार इसने प्रोटेक्ट यू किया इस गेम का जो AI है ना वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया वैसे मैं ने डिग का इस्तमाल किया है तो तुम्हारा प्रोटेक्ट किसी काम का नहीं है मतलब कि इसमें न तुम अगर बैटल करोगे न तो तुम्हें जादा मजाएगा क्योंकि इसमें AI बहुत ही जादा स्मार्ट है और हमारा स्पील तो गया यार क्योंकि आइसेंड वाटर डाइप पोकेमान था इसलिए सुपर एफेक्टिव था फोकस पंच एक तो बहुत ही जादा ताकतर मूव है तो चलो यार किसे बहार निकाल ले कि अपकोस बहारा जाओ हमारे करेडोस वैसे भी में किरेडोस और बाकी जो six एक्स्टर पोक्यवन है स्पील माइटीयान और नजलिप को छोड़के जो extra Pokemon मेरे team में है मैं उन्हें PC में रख दूँगा क्योंकि यह मेरे team का हिस्सा नहीं है यार मुझे अलग Pokemon पकडने थे तो चलो यूज करते है Aquatail and यार protect यार literally यार protect क्यों कर रहे हो तुम ओके डिक तो मैंने Hariyama पर किया था इसलिए अच्छा हुआ Hariyama literally एक tank Pokemon है ब्रो हार मानने के कोशिश भी नहीं कर रहा तो नहीं what the hell इसके पास rest attack कैसे आया नहीं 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 और भी जब जब मुश्किल होगा रही एसलिए तो तो चलो यूज करते है crunch वो भी Hariyama पर and यूज करते है crunch वो भी Hariyama पर let's see क्या होता है okay protect कर दिया है Medi Champ ने पर हमने तुम पर attack नहीं किया था Medi Champ कोई बात नहीं okay bad luck हो गया Medi Champ का तो but यार कितना कम damage पहुच रहा है crunch के मतद से मुझे लगता है कि Hariyama तो हारेगा ही नहीं okay ये तो अभी भी like सोया हुआ है तो हम इसे easily हरा सकते हैं तो चलो इस्तमाल करता हूँ मैं फिरसे एक बार crunch का इधर से हम इस्तमाल करेंगे Aqua Tail वो भी Hariyama पर पहले Hariyama को हरा रहा है क्योंकि Hariyama बहुत ही जादा ताकतर Pokemon है अगर फिरसे एक बार focus crunch करेगा ना तो हमारे टीम की वाट लग जाएगी लेट्स गो एकवाटेल एंड इस बार जब हमने हरा दिया है Hariyama को गेरेडोस आल्वेज ओपी ब्रो बट इस गेम में मैं गेरेडोस का इस्तमाल नहीं करूँगा क्योंकि मैंने गेरेडोस बहुत ही जादा इस्तमाल कर लिया है इस बार हम कुछ नए पोकेमोन का इस्तमाल करेंगे तो निक्स पोकेमोन आ रहा है हमारे सामने मैनेक ट्रिक जो कि एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमोन है तो हमारा गेरेडोस तो गया यार चलो डिक का इस्तमाल करते हैं मेनक ट्रिक पर फिर भी मैं रिस्त ले रहा हूँ अपने गरेडोस को नहीं बदलने वाला और गरेडोस की इस्तमाल के साथ हम एकवाटेल के साथ मेडी जैंप या फिर मेनक ट्रिक को हराएंगे let's go, discharge कर दिया है, इसने please Gyarados पर मत करना please Gyarados पर मत करना, minute trick please, okay, Blaze पर कर दिया है जिससे, okay, Medi Champ भी गया है discharge के मतल से आजू बाजू Pokemon पोकीमॉन पर अटेक होता है and Gyarados भी बजगी है, literally wow, हमारा risk काम में आया ओकी ब्लेज हमारा 45 लेवल तक पहुँच चुका है चलो अभी इसको हरा देते हैं अपने डिग अटैक के साथ लगता है कि एकवा टेल के साथ थोड़ी सेच पी कम हो जाएगी इसकी एन एकवा टेल में सो चुका है यही होना बाकी था यार तो नया पोकेमोन कौन सा है I mean कि नेक्स पोकेमोन नया तो नहीं ओकी एक लाइराउन वेड़ अ मिनिट मुझे हमेशा से एक एक एगराउन चाहिए था बट इस गिम में मुझे नहीं पता था कि मुझे मिलेगा या फिर नहीं अपकोर्स में पकड़ सकता था एक एरॉण को बट ओव वाला idlaqa जहां पर एरॉण मिलता है वापर कबजा कर रखा था टीम E jaqwa ने और उस mechanics पर भी अटेक कर दिय Wasn't Unit год कर दिया है अपकोर्स है डिस्चारज तो हर एक पोकेमों पर अटेक मारता है एंड हमने स्टार्टिंग में दिखा था कि उसके पास चार पोकेमान थे तो चलो यार Tentacruel बहार आजाओ और Tentacruel का इस्तमाल करो लेट्स गो Tentacruel न असल में बहुत ज़ादा ताकदर पोकेमान है बट कोई से इस्तमाल क्यों नहीं करता मुझे भी नहीं मालुम इसकी असली तैकतना तब मालुम पड़ी थी जब एनुमे में हमें पहली बार Tentacrual को दिखाया गया था लिटरल यार उस टाइम ना मुझे Tentacrual बहुत ही जादा कतरनाक लगा क्योंकि इतना एपिक दिखा दिया था एक टेंटर कुरूल को मतलब कि एक डाइनमैक्स पोकेमोन बन गया था या टेंटर कुरूल इतना बड़ा था वो वेल वो स्पेशल एपिजोड अगर आपको याद होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर से बता देना कि उस एपिजोड में क्या हुआ था और आखिर में टेंटर कुरूल को किसने हराया था या पर टेंटर कुरूल हरा ही नहीं था ओके हमने इन दोनों को हरा दिया है लेट सी कि अब क्या होता है तुम इस बार बच गए मैगमास बट अगली बार नहीं बच होगे क्योंकि स्टीवन खुद तुम्हें हराएगा ये तो बहुत ही जादा इंटेंस था वेल इस बार मैंने तुम्हारी मदद कर दी बट अगली बार मैं ये रिस्क नहीं उठाने वाला क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं स्टीवन से हरू गुड लग बटी ओकी गाइस हमने इनको हरा दिया है हमें मल चुका है एक नया स्कैनर आइमिन की नया तो नहीं है बट हमें मिल चुका है स्कैनर तो अब हम जा सकते हैं किसके पास अफकोस ताभीता के पास एंड हमारा प्रमोशन जरू से मिल जाएगा इस बार में भी तो यार आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए सायोनारा और बाई बाई अगर अब तक बेल आइंकर नहीं दबाया है आइमिन के सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो यार 15K करने है जल से जल बेलो बहतरी दाओ शुरुआत से पहले भिसल के गिंजाओ